वर 25 लेते हैं, if in an AP, SN is equals to 3N square plus 5N, मतलब किसी AP में आपको first N terms का sum given है, 3N square plus 5N, and AK, AK मतलब K term आपको given है, जैसे 5 term होता है, 6 term होता है, 7 term होता है, वैसे, K term कितना given है आपको 164, find the value of K, बास समझे, यह जो K होगा, यह कोई natural number है, ठीक है, और यही हमको निकालना है, यह कौन सा term 164 है, भाई K term 164 है, तो K की value निकालने का मतलब है, यह बताना है, कौन सा term 164 है, तो यह K जब आप find करोगे, तो एक natural number होगा, अब दीए, बास समझे, इन्होंने हमको K term दिया हुआ है, ओके, तो यह जो N terms का formula है, first N terms का formula है, इसकी help से आप N term पहले AP का find कर लीजे, देखे, एनिटर्म आप the AP is given by SN minus, SN minus 1, ठीक है, first N terms का सम, minus first N minus 1 terms का सम, अब देखे, यहाँ से, A N is equals to, क्या हो जाएगा, N terms का सम तों को given है, कितना, 3 N square, plus 5 N minus, अब देखे, यह बच्चे नहीं calculate कर पाते है, इसमें कोई परशानी की बात नहीं है, देखे, मैं बताना हूँ, आपको इन्होंने क्या given है, SN is equals to, 3 N square plus 5 N, यह आपको given है, ठीक, तो अगर मैं बोनो, first N minus 1 terms का सम निकाल दो, N की जगा, आप क्या पूट कर दोगे, put, N is equals to, N minus 1, तो क्या हो जाएगा, SN minus 1 is equals to, अब दो को यह 3 N square है, तो 3, अदो को यह N square है, तो N की जगा आप क्या रख दोगे, N minus 1, तो यह N minus 1 का square हो जाएगा, plus 5 into N था, N की जगा आपने क्या रख खा, N minus 1, तो 5 into N minus 1 हो गया, solve करते है, 3, अब दो यहाँ, A minus B का whole square लगेगा, तो A square, यहने के N का square, ठीक है, minus 2 into A into B, plus B square, minus 2 into B, 2 into N into 1, minus 2 N, और प्लस B square, यहने की plus 1 square, 1 होता है, plus 5 into N, 5 N, और प्लस माइनस 5 बंदा 5, तो ऐसा आगया, solve करते हैं, इसको, 3 से अंदर multiply करते हैं, तो 3 into N square, 3 N square, 3 to the 6, और माइनस आएगा, अप्लस 3 बंदा 3, और प्लस 5 N, और माइनस 5, correct, solve करते है, 3 N square, अब धिहां से चेक करिए, बच्छो, माइनस 6 N, और प्लस 5 N, क्या हो जाएगा, माइनस 6 प्लस 5 माइनस 1 होता है, माइनस 1 N, यानिके माइनस N, और दे कि 3 और माइनस 5, माइनस 2 हो जाएगा, तो गिया आगया, आपके पास N माइनस 1 टम्स का सम, this is equation number 2, suppose, and this is equation number 1, now putting the value of N minus sum of first N minus 1 terms from 2, to equation number 1, to in equation number 1, okay, तो N minus 1 टम्स का सम कितना हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, आपका, bracket मे रखना है, जाम रखना है, जाम रखना है, माइनस 3 N, दे को S N, माइनस 1 की जगा मैं यह पूरा पट कर रहा हू, 3 N square, minus N, minus 2, okay, now N, term is equals to, 3 N square, plus 5 N, bracket को लो, minus, plus, minus, 3 N square, minus, minus, plus, n, minus, minus, plus, okay, अब दिके 3 N square, positive, और 3 N square, negative, cancel, 5 N, plus N, 6 N, और साथ में आगया, plus 2, तो N, term का जो formula हो गया, वो क्या आगया, आपका, 6 N plus 2, जो की linear polynomial है, N में, N की maximum power है, यहाँ पे वान है, इसका मतलब यह AP का N, term है, आप दिके, AP का जब आपको N, term पता चल गया, तो मैं अगर आपको बोलूँ भाई, first term निकालो, N की जगा 1, put करोगे, मैं आपको बोलूँ करोगे, second term निकालो, N की जगा 2, put करोगे, मैं अगर बोलू, के तर्म निकालो, तो N की जगा आपके, पूट कर दीजे, के के कोई नाच्रल नमबर था, मैं आपको बताया, तो पूटिंग, N is equals to K, and we will get K, term as N की जगा के रखे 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 है, तो 6 K plus 2, जगे, तो देखे, यह बने एक्वेशन नमबर 2, 3, ठीके, बट, बट, कोशन में आपको क्या गिवन था, के तर्म 164, अब मेरी पाद ध्यान से सुनी, यह ओगे, सपोस 4, अब ध्यान से चक करिए, 3 or 4 को देखे, के तर्म यह तो आपने निकाला 6 K plus 2, और के तर्म यह कोशन में दिया था, है तो यह के तर्मी ना, यह तो तुमने निकाला, और यह कोशन में दिया है, तो के तर्म is equals to 164, यानि कि के तर्म हमने कैसा दिखाया, 6, 6K plus 2 से, और यह है किसके को, 164 के को लग देंगे इसको, आप बस सौल पर दिजे, यहां से 2 कमन लेंगे left-hand side से, यहां हो जागा 3 into k 3k, और प्लस 1 is equals to 164, not dividing by 2 both sides, 2 से left में, 2 से right में divide, 2 से 2 cancel, 2 ones are, 2 eights are, और यहां पर हो जाएगा आपका कितना, ऐसा, ठीक है, 82, 3K plus 1 is equals to 82, now, 3K is equals to 1 को right में भेज दीजे आप, तो 82 minus 1, 81 आ जाएगा, तो इस तरीके से आपके पास जो आया, वाया क्या, 3K is equals to 81, not dividing by 3 both sides, 3 से left में, 3 से right में divide लगेंगे, 3 बंजा और यह 27 टाइम्स जाएगा, तो K का जो value है, वो 27 आ गया, मतलब समझ रहो आप, मतलब उन्होंने हमको 27th term, जिस AP के N terms का formula ऐसा था, 1st N terms का formula, 1st N terms के sum का formula ऐसा था, उस AP का 27th term उन्होंने हमको दिया हो था, 15, 27th, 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 27th number